फास्टिंग और प्रेइंग पर बात हो येशु मसी को मालूम था कि एक दिन आएगा सब लोग बोलिए एक दिन आएगा मरकुस की जील उसका दूसरा अध्या है उपवास पर ही प्रेश्ट न हो गया आशु भाई योहना के चेले और फरीसी उपवास करते थे सो उन्होंने आकर उससे ये कहा कि योहना के चेले और फरीसीों के चेले क्यों उपवास रखते हैं प्रन्तु तेरे चेले उपवास नहीं रखते येशु ने उनसे कहा जब तक दूला परातियों के साथ रहता है क्या वे उप्वास कर सकते हैं सो जब तक दुला उनके साथ है तब तक वे उप्वास नहीं कर सकते प्रंतु वे दिन आएंगे कि दुला वे दिन आएंगे जब दुला उनसे अलग किया जाएगा वे दिन आएंगे और वो ये दिन है ये दिन वे दिन जो थे जो ये शुवसी कह रहे थे वो ये दिन है जिसमें हम और आप रहते हैं ये दिन में दूला उनसे अलग किया जाएगा शालीरी कृप से जीजस हमारे पास नहीं है अब आगे इसको फिर से पढ़िएगा जी परंतू वे दिन आएंगे कि दूला उनसे अलग कि जाएगा उस समय किस समय इस समय उस समय किस समय वे उप्वास करेंगे वे उप्वास करेंगे जब मैं नहीं होंगा शारी रूप से तब वे उप्वास करेंगे क्योंकि ऐसे दिन आते हैं जब आपको उपवास की जरुत है उपवास पर्पस से किया जाता है उसका उद्येश है केवल रित और रिवास की वैसे नहीं कुई कृषियन उपवास की बात कर रहा हूं। आपके अंदर की ताकच होनी चाहिए शैतान चले आए रोटी बना दे पत्त दे कह दे ये कर दे क्या क्या समझ रहे हो अरे उपवास करके आ रहे है और क्रिश्यन उपवास करके आ रहे है अभी देंगे तुमको ऐसा जवाब कि भागते फिरोगे क्योंकि मनुष्य किवल रोटी से नहीं लेकिन हर एक वचन जो परमिश्वर के मुक से निकलता उससे चीवित रहेगा आखी मैं यही कहना चाहता हूँ दुला अभी हमारे साथ नहीं वे दिन आएंगे जब दुला उनसे उस दिन वे उक्वास रखेंगे प्रभु तेरा धन्यवाद हो कि आपने पहले से कह दिया कि आज हमको उक्वास रखना है आज तु शरीर रूप से हमारे पास रही है लेकिन आत्मिक रूप से है तु हमारा दुला है, हम तेरी बाट जो हो रहे है और आज हम उक्वास रख तरके एक ही चीज़ मांगेंगे कि मेरी नहीं लेकिन तेरी इक्षा पुरिया, अपने आखों को बन कीजिए रहा अपिता पर्मेश्वर का प्यार प्रभु येश्व मसी का नुग्र और पहित्रात्मा की सभाद्ता हम सबों के साथ आज से लेकर कि उसके आदमन तक बनी रहे आमी